हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। S M S foods maker में आप सभी को स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सिंपल एंड इजी तरीके से टेस्टी Lotte fish curry.
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Lotte fish curry के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो मीडियम साइज़ प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, धनिया के पत्ते, जीरा, हल्दी, लाल मिर्च।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक कढ़ाई में लोटे फ़िश को डालूँगी। लोटे फ़िश को मैंने पहले ही अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर लिया था। अब एक एक करके मैंने जो भी मसाले लिया था वो सारे के सारे एक साथ ही डाल दूँगी। तो मैंने यहाँ पर सारे मसाले एक साथ ही डाल दिया है। अब एक चम्मच नमक डाल दूँगी। अब सरसों का तेल डाल दूँगी। सरसों के तेल से Lotte fish curry की टेस्ट बहुत ही अच्छा बनता है। अब एक चम्मच से फ़िश के साथ सारे के सारे मसाले अच्छी तरीके से मिक्स्ड कर देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर कर रही हूँ। आप भी वैसे ही कीजिए। अब थोड़ा सा पानी डाल देना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही, क्योंकि लोटे फ़िश को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो मैंने यहाँ पर गैस ऑन कर दिया है और ढक्कन डाल के फाइव मिनट्स तक पका लूँगी। तो ये देखिए लगभग रेडी हो चुका है। अब एक चम्मच से थोड़ा सा इसे हिलाना है ताकि नीचे ना जल जाए। ज़्यादा नहीं हिलाना है क्योंकि लोटे फ़िश बहुत नरम होता है। अब धनिया के पत्ते छिड़क दूंगी। धनिया के पत्ते डालते ही इस Lotte fish curry की बहुत अच्छी ही खुशबू आ रही है। तो बस लगभग रेडी है, थोड़ी देर और। तो फ्रेंड्स रेडी हो चुका है मेरे Lotte fish curry. तो अब एक बोल में मैं इसे सर्व कर लूँगी। तो आप भी अपने घरों में Lotte fish curry ऐसे बना कर देखिए, बहुत ही अच्छा और टेस्टी बनेगा। और अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और ये रेसिपी आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए thank you, अल्लाह हाफिज़।